नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Doubtnut पर। मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चे अपने घरों में एकदम सुरक्षित हैं, एकदम स्वस्थ हैं और एकदम तंदुरुस्त भी हैं। और क्या कर रहे हैं, और आप सभी बच्चे हमारी आज की इस इंटरेस्टिंग, इंपॉर्टेंट, ज्ञानवर्धक और सुपर फैंटेस्टिक क्लास का इंतजार कर रहे हैं। हम किन के साथ बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं अपनी कक्षा 10 के प्यारे बच्चों के साथ। हमारा सब्जेक्ट है सामाजिक अध्ययन और इस सामाजिक अध्ययन विषय में आप और मैं स्टार्ट करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट आपका सामाजिक अध्ययन का, वो है इतिहास। क्या है बच्चों? इतिहास। तो आज से हम लोग इतिहास को आप सभी के सामने रखेंगे और इतिहास के संदर्भ में यानी कि हिस्ट्री के संदर्भ में आज हम लोग अपने पहले चैप्टर को आप सभी के सामने रख रहे हैं। चैप्टर का नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। हम लोग बात करेंगे राष्ट्रवाद के बारे में, जानेंगे राष्ट्रवाद होता क्या है, राष्ट्रवाद का अर्थ क्या है, इसको पढ़ने की आवश्यकता क्यों है और राष्ट्रवाद किसी भी देश के लिए क्यों आवश्यक है। और ये राष्ट्रवाद यूरोप के अंदर क्या होता है बच्चों, इसकी भावना मुख्य तौर पर यूरोप के अंदर शुरू होती है और उसके बाद फिर ये समस्त विश्व के अंदर फैल जाती है। हम लोग अपनी इस कहानी को, अपने आज के चैप्टर को एक कहानी के तौर पर आप सभी के सामने रखेंगे। इतिहास एक बहुत ही आसान विषय है अगर आप लोग इसको कहानी के तौर पर प्रस्तुत करते हैं, अगर आप लोग इसको कहानी के तौर पर समझते हैं। हम लोग बहुत ही सीधे सरल शब्दों में आप सभी के सामने बातें करेंगे। आप सभी बच्चे पूरे के पूरे चैप्टर को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, किसी भी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी डाउट मत रखिएगा। हमारे चैप्टर की कहानी बहुत ही सिंपल होगी, सरल होगी और बहुत ही ज्ञानवर्धक होगी। आपको बहुत सी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने को मिलेंगे, बहुत सी नई नई बातें जानने को मिलेंगी। तो मैं आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चे बिल्कुल तैयार हैं, आप सभी बच्चों के पास कॉपी पेन पेंसिल मौजूद है। अब बिना समय को व्यर्थ करे हुए हम लोग अपनी क्लास को शुरू करेंगे और क्लास को शुरू करने से पहले इन बातों पर डिस्कशन करेंगे कि आज की क्लास में आप और मैं किन महत्वपूर्ण बिंदुओं को पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे राष्ट्रवाद के बारे में। सबसे पहले इसी के अर्थ को जानेंगे कि राष्ट्रवाद क्या होता है, राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है, इसको जानेंगे। उसके बाद फिर हम लोग यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, यानी कि ये राष्ट्रवाद यूरोप में कब पैदा हुआ, ये एक प्रकार की क्या है बच्चों, विचारधारा है। क्या है बच्चों, विचारधारा है, या फिर क्या है बच्चों, सोच है। ये राष्ट्रवाद की सोच या फिर ये जो विचारधारा है ये क्या अर्थ रखती है, इसका अर्थ क्या है ये देखेंगे। और इसी के साथ साथ फिर ये देखेंगे कि यूरोप महाद्वीप में ये सोच कब विद्यमान हुई, वो क्या घटनाक्रम रहे, वो क्या-क्या सिचुएशंस रही, वो क्या घटनाएं रहीं जिन्होंने यूरोप के अंदर लोगों के दिमाग में, लोगों के मस्तिष्क में राष्ट्रवाद की भावना को पैदा किया। इसके बाद फिर आज ही की क्लास में हम लोग फ्रांसीसी क्रांति इस प्यारे से बिंदु को देखेंगे। आप लोगों ने कक्षा नाइन्थ के संदर्भ में इसके बारे में जानकारी प्राप्त करी थी। हम लोग यहाँ पर इसको और एक बार पढ़ेंगे क्योंकि क्या है बच्चों, ये कहानी, ये फ्रांसीसी क्रांति का रूप, फ्रांसीसी कहानी की, फ्रांसीसी क्रांति की पृष्ठभूमि कहीं ना कहीं राष्ट्रवाद की ओर आपको ले जाती है। और उसके साथ ही हम लोग डिस्कस करेंगे राष्ट्रवाद की भावना की रचना कि कोई भी देश क्या करता है बच्चों, अपने मस्तिष्क में क्या है, किसी भी देश के नागरिक अपने दिमाग में राष्ट्र की भावना या फिर देश की प्रेम की भावना कैसे पैदा करते हैं, वो क्या-क्या तरीके होते हैं जिसके द्वारा एक देश और देश के नागरिक ये दिखा सकते हैं कि वो अपने देश से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। चलिए क्लास को शुरू करेंगे और यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे एक पिक्चर के साथ। क्या है बच्चों, फ्रांस के राष्ट्रीय प्रतीक। देखिए हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं, सबसे पहले हम लोग राष्ट्रवाद के बारे में बात कर रहे हैं। देखिए था क्या कि यूरोप के संदर्भ में अगर बात की जाए, या फिर अगर हम लोग क्या करें बच्चों, भारत के संदर्भ में बात करें, या फिर आप लोग अमेरिका के संदर्भ में बात करें, या फिर आप लोग क्या करें बच्चों, अफ्रीका के संदर्भ में बात करें, आप दुनिया का कोई भी बड़ा भूभाग देखें, मुख्य तौर पर क्या है बच्चों, आज से लगभग हज़ारों साल पहले, आप, आप लगभग हज़ार साल पहले देखें, पाँच सौ सात साल पहले देखें, सात सौ साल पहले देखें, किस प्रकार के शासन हुआ करते थे? क्या लोकतंत्र विद्यमान था? क्या लोगों की बात सुनी जाती थी? अगर मैं आपसे पूछना चाहूं, भारत में लोकतंत्र कब आया? लगभग 75 साल पहले आया, लगभग 73 साल पहले आया। दुनिया के बड़े-बड़े देशों में अगर आप देखें कि लोकतंत्र की उत्पत्ति कब होती है, तो आपने क्या पाया बच्चों, लोकतंत्र की उत्पत्ति लगभग 500 सालों के आसपास ही हुई है। तो उससे पहले का जो समय था उसके अंतर्गत किस तरीके से शासन को किया जाता था, कैसे देशों को चलाया जाता था, आप सभी जानते हैं क्या है बच्चों के उससे पहले देशों को चलाया जाता था राजा के द्वारा, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग राजतंत्र कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछना चाहूं कि लोकतंत्र ज्यादा अच्छा है या राजतंत्र ज्यादा अच्छा है, अधिकतर लोगों की यही राय होती है कि लोकतंत्र ज्यादा अच्छा है। कारण, क्योंकि लोकतंत्र में जनता की बात को सुना जाता है, जनता को महत्व दिया जाता है, नागरिकों को सम्मान दिया जाता है। लेकिन राजतंत्र में इसका उल्टा होता है, राजा के पास सारी शक्तियां होती हैं, राजा जो चाहता है वो करता है और उसी तरीके से देश को चलाता है। यूरोप के अंदर, भारत के अंदर, दुनिया के बड़े-बड़े देशों के अंदर क्या था बच्चों, क्या हुआ करता था कि जो जनता थी, क्या है बच्चों, जो नागरिक थी, जो प्रजा थी, वो क्या करती थी, वो अपने राजा के प्रति बहुत ज्यादा सम्मान दिखती थी। क्या रखती थी, राजा के प्रति बहुत ज्यादा सम्मान रखती थी। अब चाहे राजा अच्छा हो या बुरा हो, क्या हो बच्चों, अब चाहे राजा अच्छा हो या बुरा हो, जनता को लगता था कि राजा तो राजा है, हमें इसका सम्मान करना होगा। आपके हिसाब से क्या चीज महत्वपूर्ण है? क्या राजा से प्रेम करना, राजा से स्नेह करना, राजा का सम्मान करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, या फिर देश से प्रेम करना, देश का सम्मान करना, देश को अपना मानना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्या चीज है भाई? राजा आते जाते रहेंगे लेकिन देश कभी आता जाता नहीं है। देश हमेशा से है, हमेशा रहेगा, राजा बदलते रहते हैं। जब किसी देश के अंदर, किसी देश के नागरिकों के संदर्भ में, किसी देश के नागरिकों के मस्तिष्क में यह बात समझ में आ जाए कि हमें राजा से प्रेम नहीं करना है, हमें राजा का सम्मान करना है, लेकिन हम ज्यादा वफादार होंगे वो देश के प्रति होंगे। जब देश की जनता क्या कर ले बच्चों, अपने देश को अपना मानने लगे, अपने देश से प्रेम करने लगे, राजाओं को महत्व कम देने लगे, देश को ज्यादा महत्व देने लगे, इसी को सीधे सरल शब्दों में राष्ट्रवाद कहा जाता है। क्या जाना आपने? ये जाना कि जब किसी देश की जनता क्या करे बच्चों, राजा के प्रतीकों को, राजाओं को क्या करने लगे, कम महत्व देकर देश को ज्यादा महत्व दे, ठीक है, देश की भाषा को, देश की संस्कृति को, देश के लोगों को ज्यादा महत्व दे, उसे ही राष्ट्रवाद कहा जाएगा। राजा आते जाते रहते हैं लेकिन देश हमेशा रहता है। तो ये तो एक तरीके से हमने यहाँ पर एक छोटी सी भूमिका देखी कि राष्ट्रवाद का क्या अर्थ निकल सकता है। अब इसको और अच्छे तरीके आप, अच्छे तरीके से आप सभी के समझ सकते हैं। देखिए, एक प्रकार की विचारधारा, विचारधारा का मतलब होता है सोच, ठीक है। राष्ट्रवाद एक प्रकार की सोच है और ये क्या बताती है? ये बताती है कि किसी भी देश में, राष्ट्र से मतलब है देश, कि किसी भी देश के अंदर जो सदस्य यानी कि नागरिक हैं वो एक साझा पहचान रखते हैं। क्या रखते हैं बच्चों? एक साझा पहचान रखते हैं। जैसे भारत के संदर्भ में बहुत सारे भारतीय हैं, हम सभी क्या हैं, अलग-अलग धर्मों को, अलग-अलग भाषाओं को, अलग-अलग संस्कृति को मानने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले आप और मैं क्या हैं? सबसे पहले हम लोग भारतीय हैं। क्या है? हमारी पहचान भारतीय है। हमारा धर्म बाद में आता है, हमारी जाति बाद में आती है, हमारा, हमारी भाषाएँ बाद में आती हैं। हम सभी एक साझी विरासत को शेयर करते हैं कि हम सभी भारत देश में रहते हैं। जब देश की जनता, जब देश के नागरिकों को ये रियलाइज होने लगे, ये समझ में आने लगे कि हम सब एक हैं और हमें अपने देश से ज़्यादा प्रेम करना है, देश के शासकों से कम, यही राष्ट्रवाद की परिभाषा है। देखिए, ये एक प्रकार की सोच है जो किसी भी देश के नागरिकों के संदर्भ में आती है और उन्हें ये बताती है कि हम साझी पहचान रखते हैं, हम सब एक हैं, हम इस देश के नागरिक हैं, देश हमारा सर्वप्रथम है। देखिए, राष्ट्रवाद जो होता है, राष्ट्रवाद का मतलब क्या है कि अपने देश से प्रेम करना, अतः प्रेम करना, स्नेह करना, देश का सम्मान करना, देश के लिए क्या करना बच्चों, मर मिटने को तैयार रहना। तो राष्ट्रवाद की ये जो सोच है क्या करती है बच्चों, किसी भी देश के अंदर राष्ट्रवाद कैसे पता चलेगा? हम और हम सभी भारतीय अलग-अलग भाषाओं को बोलते हैं, अलग-अलग क्या है बच्चों, अलग-अलग धर्मों को मानने वाले हैं। हम सभी भारतीय अगर भारत के संदर्भ में देखना चाहें जुड़े कैसे हुए हैं, हम सभी भारतीय जुड़े हुए हैं हमारे राष्ट्रीय प्रतीकों से। क्या है बच्चों, राष्ट्रीय प्रतीकों से। जैसे हमारा राष्ट्रीय ध्वज हम सबको एक कर देता है, हमारे देश का अशोक चक्र हम सबको एक कर देता है, हमारे देश का क्या है बच्चों, राष्ट्रगान हम सबको एक कर देता है। और यही घटनाक्रम यूरोप के अलग-अलग देशों में हुआ था। वहां के क्या था बच्चों, राष्ट्रगान ने, वहां के राष्ट्रीय प्रतीकों ने और वहां के राष्ट्रीय ध्वज यानी कि उनके देश के झंडे ने सबको एक कर दिया। लोगों को लगने लगता है कि देश के अंदर हमारी बहुत ज्यादा उपयोगिता है। तो सीधे सरल शब्दों में आपने क्या पाया, सीधे सरल शब्दों में आपने ये देखा कि राष्ट्रवाद एक विचारधारा है जो लोगों को अपने देश से जोड़ देती है, उनको बताती है कि देश अपना है, अपनत्व की भावना होने लगती है। इसे ही राष्ट्रवाद कहा गया। आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु। देखिए, 19वीं सदी के मध्य तक, ठीक है, 19वीं सदी की बात हो रही है, यूरोपीय देशों का वैसा स्वरूप नहीं था जैसा हम आज देखते हैं। आप अगर यूरोप को देखेंगे तो आप ये पाएँगे कि आज के समय में अधिकतर यूरोप के देशों में लोकतंत्र है। अधिकतर यूरोप के देशों में आप बेल्जियम को देखें, ठीक है, आप इंग्लैंड को देखें, आप क्या देखें बच्चों, फ्रांस को देखें, जर्मनी को देखें, इन सभी ऑस्ट्रिया को देखें, आप इन सभी देशों में क्या पाते हैं बच्चों, हंगरी को देखें, इन सभी देशों में आप लोकतंत्र को पाते हैं वर्तमान समय में। लेकिन अगर हम आज से लगभग 300 से 400 साल पीछे जाएँ या फिर 200 साल पीछे जाएँ तो आप क्या पाते हैं, क्या वो सभी देश वर्तमान स्वरूप से ही चल रहे थे? क्या वहाँ पर लोकतंत्र था? ऐसा नहीं था। उस समय विशेष में, यानी कि लगभग आज से 300-400 साल पहले यूरोप के अंतर्गत क्या था बच्चों, वैसा स्वरूप नहीं था जैसा आज है, यानी कि लोकतंत्र नहीं था। तो भाई कैसे चला करता था देश का शासन? उस समय क्या था बच्चों, देश का शासन अलग-अलग वंशों के लोग कर रहे थे, यानी कि अलग-अलग राज परिवारों के लोग देश को चला रहे थे। क्या कर रहे थे? अलग-अलग राज परिवारों के लोग, अलग-अलग राजा थे जो अलग-अलग भागों पर, कुछ फ्रांस पर राज कर रहे थे, कुछ जर्मनी पर राज कर रहे थे, कुछ ऑस्ट्रिया पर राज कर रहे थे। तो लोगों का क्या था बच्चों, ज्यादा महत्व नहीं था, राजाओं का ज्यादा महत्व था। अच्छा, अलग-अलग राज परिवार थे जो क्या कर रहे थे बच्चों, राज करते थे यूरोप के अलग-अलग देशों पर, ठीक है। अच्छा, और घटनाक्रम को अगर हम देखना चाहें, इन इलाकों में राजतंत्र का शासन हुआ था, करता था। अच्छा, राजवंश का मतलब क्या होता है कि एक ही परिवार है, कि एक बार कोई व्यक्ति राजा बन गया, उसके बाद उसी का ही परिवार क्या बनता रहेगा बच्चों, उस देश पर शासन करता रहेगा, और इसी को राजतंत्र कहा जाता था। तो क्या देखा आपने, ये पाया कि 19वीं शताब्दी से पहले यूरोप के अंदर वर्तमान स्वरूप का शासन नहीं था, वहां लोकतंत्र नहीं था, वहां पर एक ही परिवार के लोग किसी क्षेत्र विशेष पर राज करा करते थे। और आपने क्या देखा, आपने ये देखा, इसी को ही हम लोग राजतंत्र कहते हैं। अच्छा, अब हम लोग क्या करेंगे, कुछ और महत्वपूर्ण बिंदु आप सभी के समक्ष रखेंगे, ठीक है। एक पिक्चर है, इस पिक्चर को समझेंगे एक प्यारे से पॉइंट के साथ। देखिए क्या है कि उस काल में क्या है बच्चों, उस काल विषय में बात की जा रही है, ठीक है, यानी कि साल 1800 से लेकर अगर हम कहना चाहें बच्चों साल 1950 तक की बात है। यहाँ पर अगर आप देखना चाहें, इन काल अवधियों में, इस साल विशेष में क्या हुआ बच्चों, समाज में बदलाव हुए, समाज में परिवर्तन आया, ठीक है, लोगों की सोच में परिवर्तन आया, लोगों के विचारधाराओं में परिवर्तन आया, और समाज में आए इन परिवर्तनों ने लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को जन्म दिया। लोगों को रियलाइज होने लगा। अचानक से तो लोगों को लगने लगने नहीं लगा होगा कि हमें देश के प्रति ज्यादा सम्मान करना है। लोग जो थे उससे पहले, राष्ट्रवाद की भावना के आने से पहले ज्यादा सम्मान अपने राजाओं को दिया करते थे, राजाओं के प्रति ज़्यादा सम्मान रखते थे, वो राजाओं की हर बात को मान लिया करते थे, चाहे वो कानून सही बनाएं या गलत बनाएं, राजाओं का बहुत सम्मान था। लेकिन जैसे जैसे राष्ट्रवाद की भावना बढ़ने लगी कि हमें देश से ज़्यादा प्रेम करना है, देश की जनता को एक दूसरे से प्रेम और स्नेह से रखना है, हम सभी की संस्कृति एक है, हम सभी एक ही पहचान वाले हैं, जब ये विचारधारा पूरे यूरोप में फैली तो इससे बहुत बड़ा सामाजिक परिवर्तन आया। बहुत तेजी के साथ आप क्या देखेंगे, बहुत बड़े-बड़े बदलाव दिखते हैं। क्या अचानक से हो गया बदलाव ये? क्या अचानक से सब सबके दिमाग में राष्ट्रवाद की भावना आ गई, अपने देश से प्रेम की भावना आ गई, हर कोई अपने देश को अपना मानने लगा, ये भावना बढ़ने लगी? ऐसा नहीं हुआ।
काल अवधि लगी थी, बहुत लंबा समय लगा था। ठीक है ठीक है, नए राष्ट्रों के निर्माण में क्या होता है बच्चों, नए नए राष्ट्रों यानी कि नए नए देशों के निर्माण में जो सबसे पहली प्रक्रिया थी वो उन्नीस सौ नवासी। ये साल आपको याद होना चाहिए, आप लोगों ने कक्षा नाइन्थ के अंदर इस साल को जरूर पढ़ा था। तो सत्रह सौ नवासी इस साल के अंदर एक बहुत ही बड़ी घटना होती है और उसके बाद ही यूरोप के अंदर क्या होने लगता है बच्चों, लोगों को राष्ट्र के प्रति ज्यादा सम्मान की भावना देखी जाती है। क्या होता है सत्रह सौ नवासी में, आपको पता है बच्चों, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति होती है, है ना, फ्रांस की क्रांति होती है। और फ्रांस की क्रांति का मतलब क्या था? फ्रांस की क्रांति का मतलब था कि फ्रांस के अंदर एक राजा था जिसका नाम क्या था बच्चों, जिसका नाम था लुई सिक्सटीन। याद है आपको? जी हाँ, ये लुई सिक्सटीन एकदम बेकार राजा था, गलत तरीके से काम करता था, गलत कानून बनाता था, जनता इससे परेशान थी और इसने अपने समाज को बहुत गलत तरीके से बांट रखा था, कुछ लोगों को ज़्यादा विशेष अधिकार दे रखे थे। जनता इकट्ठी हो जाती है, जनता को लगने लगता है कि राजा ने बहुत गलत किया है, हमें अपने देश की रक्षा करनी है, हमें अपने देश को बचाना है, हमें अपने देश को इस, इस, इस राजा से अलग कर देना है। जब जनता अपने देश को अपना मानने लगे, इसी को ही तो राष्ट्रवाद कहते हैं। और सबसे पहली यही सोच फ्रांस के अंदर दिखती है, फ्रांस की क्रांति में राष्ट्रवाद की भावना कि ये हमारा देश है, राजा को हटाएँगे, हम अपने देश को अपने तरीके से चलाएँगे। फिर आगे की कहानी देखिए क्या है बच्चों, लेकिन किसी भी नई विचारधारा की बात की जाए, क्या है बच्चों, ये जो विचारधारा है ये क्या है बच्चों, एकदम से फैलती नहीं है, इसको फैलने में टाइम लगता है और लगभग सौ साल लगे। सत्रह सौ नवासी में सबसे पहली सोच आपको दिखती है फ्रांस की क्रांति में, जब लोगों के संदर्भ में, लोगों के मस्तिष्क में ये बात आती है उनके दिमाग में कि हमें राष्ट्र से ज़्यादा प्रेम करना है, राजाओं से नहीं। और ये पूरी की पूरी सोच पूरे विश्व में या फिर कहा जाए पूरे यूरोप में लगभग सौ सालों के अंतर्गत फैलती है। यानी कि यूरोप के और देश, जर्मनी हुआ, बेल्जियम हुआ, ठीक है, आपका क्या हुआ बच्चों, ऑस्ट्रिया हुआ, इन देशों के अंतर्गत ये सोच लगभग सौ सालों के अंतर्गत फैल पाती है। एकदम से सोच नहीं बदलती मनुष्यों की, टाइम लगता है, समय लगता है। आगे की बात देखते हैं। यहाँ पर क्या है बच्चों, इस लंबी प्रक्रिया में क्या है बच्चों, ये, ये जो आपने राष्ट्रवाद की प्रक्रिया देखी, इसके अंदर क्या है बच्चों, फ्रांस का एक प्रजातांत्रिक देश के रूप में गठन किया। सबसे पहली जो शुरुआत देखी जाती है उसमें आपने क्या देखा कि फ्रांस के अंदर जो फ्रांसीसी क्रांति थी उसने सभी देश के लोगों को, दुनिया के सभी देशों के लोगों को एक प्रकार का क्या दे दिया बच्चों, सूचक दे दिया कि जनता को अपने राष्ट्र से ज़्यादा प्रेम करना है, अपने राष्ट्र से, अपने देश से ज़्यादा प्रेम करना है, देश के प्रति ज़्यादा सम्मानपूर्वक रहना है, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ बच्चों, इसके बाद ये सिलसिला यूरोप के कई देशों में फैलने लगा। फिर यूरोप के बहुत सारे देश जो थे, ठीक है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, इन सभी देशों में भी क्या होने लगा, चाहे आप जर्मनी को देखें, चाहे आप इटली को देखें, इन सभी देशों में अपने देश को लेकर लोग क्या हुए, ज़्यादा सजग हुए। वो अपने देश के क्या है बच्चों, राजाओं से ज़्यादा सम्मान ना करते हुए देश के प्रति ज़्यादा सम्मान करने लगे। क्लियर रहा? तो बहुत ही सीधे सरल पॉइंट पर आपने पाया कि देश के अंदर क्या देखा आपने, बहुत बड़ा परिवर्तन देखा, चीज़ों का परिवर्तित होना देखा और बातों को क्या करते हुए देखा बच्चों, जानकारी रखते हुए आगे बढ़ना सीखा। तो राष्ट्रवाद की ये जो उत्पत्ति थी, इसने लोगों को एक नई सोच दी, लोगों को ये बताया कि आपको देश से ज़्यादा प्रेम करना है, देश को अपना मानना है। ये सोच फ्रांस की क्रांति से शुरू होती है यूरोप के अंदर, उसके बाद ये पूरे यूरोप के अंदर फैलती है। इसको फैलने में लगभग सौ साल लगते हैं और इस काल अवधि में, इस लंबी प्रक्रिया में क्या होता है बच्चों, यूरोप के बहुत से देशों के अंदर क्या होने लगता है, लोग अपने देश से बहुत ज़्यादा प्रेम करने की भावना रखते हैं। इसी को राष्ट्रवाद कहा गया। ठीक है, बीसवीं शताब्दी की शुरुआत आते आते क्या है बच्चों, बीसवीं शताब्दी का मतलब क्या है कि साल 1900, ठीक है, तो बीसवीं शताब्दी की शुरुआत आते आते विश्व के कई हिस्सों में आधुनिक प्रजातंत्र, यानी कि देश की जनता जब ये डिमांड करने लगे कि देश हमारा है, देश की जनता देश को चलाएगी, राजा नहीं चलाएँगे, अपनत्व की भावना जब आप में आ जाए, अपनत्व की भावना यानी कि अपनेपन की भावना जब आ जाए, इसी को आप क्या कहेंगे, राष्ट्रवाद कहेंगे। जब देश की जनता ये डिमांड करने लगे कि देश का शासन देश की जनता के हाथ में होना चाहिए, अपनेपन की भावना होनी चाहिए, इसी को ही आप लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र कहते हैं। तो आपने क्या देखा, फ्रांस की वो क्रांति एक तरीके से लोगों के मस्तिष्क में ये भूमिका बाँध देती है कि देश को देश की जनता चलाए, और फिर लंबी प्रक्रिया के बाद आप क्या देखते हैं, वर्तमान परिप्रेक्ष्य के देशों को देखते हैं जिसमें क्या होता है बच्चों, लोकतंत्र विद्यमान है और इसकी शुरुआत लगभग साल 1900 के समय होती है यूरोप के अंतर्गत। अब देखिए क्या है बच्चों, राष्ट्रवाद की पहली अभिव्यक्ति फ्रांस में हुई। आपको पता है ना, अभी अभी हमने देखा कि सबसे पहले देश के प्रति जो सम्मान की भावना है, देश से अपनेपन की जो भावना है, ठीक है, देश को अपना बनाने की जो भावना है, अपनत्व की जो भावना है, ये सबसे पहले फ्रांस में सत्रह सौ नवासी की क्रांति पर दिखती है कि देश की जनता, फ्रांस की जनता ने बता दिया कि हम फ्रांस से ज़्यादा प्रेम करते हैं, फ्रांस के भविष्य को लेकर ज़्यादा चिंतित हैं, ठीक है, राजा को लेकर नहीं। जब राजा ही सही काम नहीं कर रहा था तो राजा की चिंता क्यों। इसी के साथ क्या दिखता है बच्चों, फ्रांसीसी क्रांति ने वहां की राजनीतिक और संविधान में कई बदलाव किए। अब ये जो फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, इसने वहां पर पूरा का पूरा परिवर्तन कर दिया, सामाजिक परिवर्तन कर दिया। फ्रांस की क्रांति होने से पहले, क्रांति का मतलब क्या होता है, क्रांति का मतलब होता है विरोध या फिर क्या होता है, बदलाव। क्या होता है बच्चों, विरोध या फिर बदलाव। लोगों ने बदलाव किया ना, लोगों ने डिमांड करी कि वो राजा को हटाकर प्रजातंत्र लाना चाहते हैं, यानी कि क्या लाना चाहते हैं, लोकतंत्र। तो जब लोग इकट्ठा हुए और लोगों ने इकट्ठा होकर बदलाव की मांग करी, इसी को ही आपने क्रांति कहा। अब लोगों ने ये डिमांड करी थी, क्या डिमांड करी थी कि हम लोकतंत्र को चाहते हैं और ये जो राजतंत्र है, राजा जी हैं, इनको हटाना चाहते हैं। और इसीलिए क्या करा बच्चों, लोगों ने क्रांति करी, यानी कि विरोध किया। और इस विरोध के रूप में आपने क्या पाया, वहाँ पर जनता ने जो सामाजिक ताना बाना था, सामाजिक ताना बाना से मेरा क्या तात्पर्य है, जो फ्रांस का समाज था वो अलग रूपों में था। भाई वहाँ पर क्या कर रखा था, वहाँ पर उन लोगों ने एक तो चर्च के लोगों का अलग समुदाय बना रखा था और एक बना रखा था कुलीन वर्ग के लोगों का समुदाय, और उसी के साथ एक थे हमारे तीसरे तीसरे दर्जे के लोग, तीसरा वर्ग। इस तीसरे वर्ग के अंदर मजदूर, किसान और महिलाएँ आया करती थीं। सारा का सारा काम, सारा का सारा जो क्या था बच्चों, टैक्स लिया जाता था वो तीसरे वर्ग से लिया जाता था। और जो कुलीन वर्ग यानी कि अमीर लोग थे और जो चर्च के लोग थे कुछ नहीं करते थे, आराम से जिंदगी जीते थे, कोई काम नहीं करते थे, कोई टैक्स नहीं देते थे। जो राजा था वो जनता को क्या कर रहा था, धोखा दे रहा था, एक वर्ग से बहुत ज़्यादा टैक्स ले रहा था और दूसरे वर्गों से कोई टैक्स नहीं ले रहा था। जनता परेशान थी। जनता को समझ में आया जब राजा ही जनता का नहीं है तो हमें राजा का होने की क्या ज़रूरत। उनको अपने देश की प्रति सम्मान की भावना हुई, देश के भविष्य का ख्याल हुआ, देश की सुरक्षा की बात हुई, क्योंकि अगर देश सुरक्षित हाथों में होगा तो उनका भविष्य सुरक्षित हाथों में होगा। इसीलिए ये जो सोच थी कि हमें बदलाव लाना है, राजा को हटाना है, ये राष्ट्रवाद की ही अभिव्यक्ति थी कि देश को अपना बना लिया कि हम अपने देश में अपने तरीके से शासन करेंगे। और आखिर में क्या होता है बच्चों, राजतंत्र समाप्त किया जाता है, संविधान बनाया जाता है और संविधान में भी कुछ बड़े-बड़े बदलाव किए जाते हैं। और ये सभी कैसे होता है, ये सभी हो पाता है राष्ट्रवाद की अभिव्यक्ति के कारण ही। राष्ट्रवाद यानी कि अपने देश से प्रेम की अभिव्यक्ति के कारण ही। ठीक है, फिर आगे के घटनाक्रम को क्या देखते हैं कि सत्रह सौ नवासी में सत्ता का हस्तांतरण हुआ। सत्रह सौ नवासी में क्या होता है बच्चों, सत्रह सौ नवासी में हस्ता, सत्ता का हस्तांतरण होता है। यानी कि सत्ता का हस्तांतरण का मतलब क्या है कि जनता ने साबित कर दिया, जनता ने दिखा दिया, क्या दिखा दिया कि भाई हम राजतंत्र को बिल्कुल पसंद नहीं करते, हम प्रजातंत्र को चाहते हैं। और ये जो राजतंत्र की समाप्ति होती है, प्रजातंत्र जनता कर साबित करती है, लोकतंत्र जनता लेकर आती है। ये कैसे विद्यमान हुआ? अगर जनता के मस्तिष्क में, अगर फ्रांस के लोगों में राष्ट्रवाद की भावना नहीं होती कि हमें अपने देश से ज़्यादा प्रेम करना है, क्या ये कभी संभव हो पाता? अपितु बिल्कुल भी नहीं हो पाता। तो देश के अंदर जनता का राज, जनता की शक्तियां, जनता के हाथ में देश को चलाने की शक्तियां आईं, इसमें बहुत बड़ा योगदान, महत्वपूर्ण योगदान राष्ट्रवाद और राष्ट्रवाद की सोच ही है, देश से देश की प्रेम की सोच ही है। ठीक है, और इसके साथ क्या होता है बच्चों, फिर नई संगठन बनाए जाते हैं, नागरिकों को अधिकार दिया जाता है और उससे क्या किया जाता है, चीज़ों को चलाया जाता है।
राष्ट्र की भावना की बात करें कि देश के अंदर क्या है बच्चों, देश के अंदर ये जो फ्रांस जिसकी हम बात कर रहे हैं, जहाँ पर क्या किया गया, जहाँ पर राजतंत्र को समाप्त कर दिया गया और जहाँ पर एक तरीके से प्रजातंत्र, प्रजातंत्र का मतलब लोगों का तंत्र या फिर लोकतंत्र, इसको स्थापित किया गया। लोगों को इकट्ठा कैसे किया गया, क्योंकि आपने देखा ना फ्रांस का समाज तो अलग अलग भागों में बटा है, यहाँ पर चर्च के लोग हैं, यहाँ पर अमीर लोग हैं, यहाँ पर महिलाएँ हैं, किसान हैं, दास हैं। सबको इकट्ठा कैसे किया, सबको तैयार कैसे किया, सबको एक देश में एक राष्ट्रीय ध्वज में कैसे जोड़ दिया गया, चलिए देखते हैं। हुआ ये बच्चों, हुआ ये कि क्रांतिकारी थे जो जो परिवर्तन लाने की बात कर रहे थे, जो चाहते थे कि देश में क्या हो बच्चों, बदलाव आए। उन्होंने क्या करा, राष्ट्रवाद की भावना स्थापित की, सब लोगों के दिल में सबको जागृत किया, सबको सचेत किया, सबको बताया कि देश पहले है, राजा बाद में है, देश रहेगा तो हम रहेंगे, राजा के रहने या रहने से हमारा अस्तित्व खतरे में नहीं है। तो लोगों ने क्या करा बच्चों, क्रांतिकारियों ने लोगों को बताया कि राष्ट्रवाद यानी कि देश से प्रेम करो, और इसके लिए कड़े कई अच्छे अच्छे कदम उठाए गए। क्या क्या कदम उठाए गए, राजसी प्रतीकों को हटा दिया गया। जो राजा था, राजा का जो चिन्ह था, ठीक है, राजा जो था, ठीक है, लुई सिक्सटीन राजा का जो चिन्ह था उसको हटा दिया गया और उसके बदले देश का एक झंडा बनाया गया। जैसे हमारा प्यारा भारतीय तिरंगा क्या करता है बच्चों, हम सभी को इकट्ठा कर देता है, हम सभी लोगों की संस्कृतियों को एक रखता है। वैसे ही आपने क्या देखा, फ्रांस के संदर्भ में भी राजा का जो चिन्ह था, राजा का जो झंडा था, उसको हटाकर फ्रांस के लोगों ने अपना तिरंगा, अपना झंडा प्रस्तुत किया, जो फ्रांस के लोगों को एक कर देता है। जब देश के लोग एक हो जाते हैं, अपनत्व की भावना होती है और फिर वो कोई भी बड़ा बदलाव, कोई भी बड़ा क्या है बच्चों, क्रांति कर देते हैं। उसी के साथ क्या हुआ, राष्ट्र के नाम पर एक संतुति गीत लिखा गया। आप सभी बच्चे जानते हैं, प्रार्थना सभा में जब जाते हैं स्कूल के अंदर गीत गाते हैं, राष्ट्र गीत गाते हैं, राष्ट्रगान गाते हैं। इसका फायदा क्या है, क्या होता है इससे? जी, इससे फायदा ये है कि हमें अपने देश पर गर्व होता है, हमें पता चलता है कि हमारे देश की संस्कृति क्या है, हमारे देश में अलग-अलग धर्म, जाति, संप्रदाय के लोग हैं, लेकिन आखिरकार हम सभी एक हैं, हम सभी की पहचान भारतीय है। यही सोच, यही गान, इसी तरीके के राष्ट्रीय गीतों को लिखा गया और इन गीतों के द्वारा जो अलग-अलग समाज में लोग बटे हुए थे उनको एक कर दिया गया और फिर बहुत बड़ी क्रांति कर दी गई फ्रांस के अंदर। और इसके साथ क्या हुआ बच्चों, शहीदों को नमन किया गया। शहीदों का मतलब क्या है कि जिन लोगों ने अपने देश के लिए अपना बलिदान दिया था, राजा के लिए नहीं, देश के लिए बलिदान दिया था, उनको याद किया गया, उनका सम्मान किया गया और उनके बखान बताए गए, उनकी उनकी ख्याति की गई, उनका सम्मान किया गया। और लोगों को फिर लगा कि जब शहीदों ने, क्या है बच्चों, लोगों ने अपने देश के लिए जीवन दिया तो उनको याद किया जाता है, तो भविष्य में अगर वो भी अपने देश के लिए अपनी जान देंगे तो उनको भी याद किया जाएगा। और ये सारी विचारधाराएँ पैदा हो रही हैं, ये सारे घटनाक्रम हो रहे हैं फ्रांस की क्रांति से पहले और उसके बाद यही घटनाक्रम, लोगों का इकट्ठा हो जाना, राष्ट्रीय ध्वज को एक कर देना, एक बहुत बड़ा परिवर्तन ला देगा।
फ्रांस के अंदर क्या है बच्चों, प्रचलित कस्टम ड्यूटी। फ्रांस के अंदर क्या हुआ करता था, फ्रांस के अंदर एक प्रकार की कस्टम ड्यूटी थी। क्या था कि अगर आपको एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना है, क्योंकि फ्रांस तो बड़ा देश है, वहाँ पर अलग अलग शहर थे, अगर आपको एक शहर से दूसरे शहर में जाना है तो आपको टैक्स देना होता था। क्या करना होता था, एक प्रकार की कस्टम ड्यूटी या फिर टैक्स देना होता था। समाप्त कर दिया। जनता ने कहा कि देश ही अपना है पूरा का पूरा, तो टैक्स देने की क्या आवश्यकता, अपने देश के किसी भी शहर में आओ जाओ, कोई भी क्या है बच्चों, टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। लोग इकट्ठे नहीं होंगे क्या इससे? जरूर हुए, लोग जुड़ गए, एक दूसरे के साथ आना जाना हुआ, लोग जुड़े, विचारों का आदान प्रदान हुआ और इसने राष्ट्रवाद की अभिव्यक्ति को क्या कर दिया बच्चों, सजग कर दिया। एक भाषा भी कर दी गई। क्या करा, फ्रेंच भाषा को राष्ट्र की आम भाषा के रूप में बढ़ाया गया। एक भाषा को लेके चले, क्योंकि फ्रांस के अंदर अधिकतर लोग फ्रेंच भाषा को बोलते थे, इसी वजह से फ्रेंच भाषा को माना गया कि ये हमारे देश की भाषा होगी। और जब इसको देश की भाषा बना दिया गया तो सब लोगों को लगा कि हम सब एक ही भाषा बोलते हैं, हमारी भाषा भी एक ही है, हमारी संस्कृति भी एक ही है, हम सभी का सोचने का तरीका भी एक ही है, हमारा देश एक है। फिर ये लोग देश के विकास में इकट्ठे हुए, क्रांति की ओर बढ़े और देश में एक बड़ा परिवर्तन ला खड़ा किया। क्या किया बच्चों, एक बहुत बड़ा परिवर्तन इन लोगों ने ला खड़ा किया। फ्रांस में होने वाली जो गतिविधियां थी, क्या है बच्चों, अब फ्रांस में ये जो परिवर्तन आपको दिख रहे हैं कि सत्रह सौ नवासी के आसपास फ्रांस में राजा को हटा दिया जाता है, राजा को हटाने के बाद वहां पर लोकतंत्र की स्थापना की कोशिश की जाती है। अच्छा, अब फ्रांस में तो ये हो रहा है, फ्रांस कहाँ पर है, फ्रांस यूरोप महाद्वीप में पड़ता है, है ना, यूरोप महाद्वीप में, जैसे एशिया महाद्वीप में भारत पड़ता है, वैसे ही फ्रांस यूरोप महाद्वीप में पड़ता है। तो यूरोप के जो दूसरे देश थे, क्या है बच्चों, यूरोप के कई शहरों के लोगों को भी प्रभावित किया। यूरोप के दूसरे देशों को लगने लगा कि फ्रांस के लोगों ने क्या अचंभित करने वाला काम किया है, उन्होंने अपने राजा को हटाया और देश को सर्वप्रथम रखा। तो उन देशों के लोग जो अपने राजा से प्रसन्न नहीं थे, वो अपने देश को ज़्यादा पसंद करते थे, उनके दिमाग में भी ये बात उठने लगी कि हमें क्या करना होगा, अपने देश के प्रति सजग होना होगा। ठीक है, अब इन शहरों में क्या है बच्चों, यूरोप के जो दूसरे देश थे, जैसे जर्मनी हुआ, इटली हुआ, इन देशों के जो अलग-अलग, अलग-अलग देशों के, जैसे जर्मनी हुआ, इटली हुआ, इन देशों के जो अलग-अलग विद्वान लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, इन्होंने क्या करा बच्चों, इन लोगों ने कोशिश करी लोगों को इकट्ठा करने की कि हम लोगों को इकट्ठा करें और जैकोबिन क्लब बनाएं। तो फ्रांस के अंदर भी जैकोबिन क्लब बने और इसी के साथ साथ क्या है बच्चों, यूरोप के दूसरे क्षेत्रों में भी क्लब बने। क्लब मतलब समूह जो लोगों को राष्ट्रवाद की तरफ लेके जाएंगे, लोगों को बताएंगे कि राष्ट्र पहले है, राष्ट्रवाद की भावना ज़्यादा है, देश पहले है, लोगों को जागरूक करेंगे, इसकी कोशिश की गई। ठीक है, इन क्लबों की गतिविधियों ने क्या है बच्चों, जब ये क्लब या फिर ये जो संगठन बन गए, इस प्रकार के क्लब और संगठन बन गए, तो इनकी गतिविधियों ने क्या करा, फ्रांस की सेना द्वारा घुसपैठ का रास्ता साफ कर दिया। फिर क्या हुआ बच्चों, इसके द्वारा फ्रांस की सेना ने घुसपैठ का रास्ता शुरू किया दूसरे क्षेत्रों के अंतर्गत। ठीक है, 1790 के दशक में क्या हुआ बच्चों, फ्रांस की सेना ने हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली के एक बड़े भूभाग पर कब्जा कर लिया।
फ्रांस के लोगों ने एक तरीके से क्या बताया कि हम अपने देश के प्रति सम्मान करते हैं और फिर क्या होने लगा बच्चों, फ्रांस के लोग जागरूक हो गए, वो अपने विभाग को, अपने भाग को बढ़ाने लगे। और फिर क्या दिखता है कि 1790 के दशक तक आते आते जो फ्रांस की सेना थी उसने क्या कर दिया बच्चों, इंग्लैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली के बड़े भूभाग पर घुसपैठ कर दी, यानी कि उनको अपने कब्जे में करने की कोशिश करी। इस तरह क्या हुआ, इस तरह फ्रांसीसी सेना ने अन्य देशों में राष्ट्रवाद का प्रचार करने का काम शुरू कर दिया। ये जो लोग थे, देखिए जब फ्रांस की क्रांति हुई, देखिए ध्यान से सुनिएगा आपको समझ में आएगा, फ्रांस की जब क्रांति हुई तो जो फ्रांस का राजा था, जो फ्रांस का राजा था लुई सिक्सटीन, उसको हटा दिया गया और वहां पर जनता का शासन हो गया। अब फ्रांस की जनता को लगा कि हम अपने आसपास के देशों में भी राष्ट्रवाद को फैलाएंगे, लोगों को जागरूक करेंगे कि देश से प्रेम करो, देश को आगे सम्मान दो, राजाओं को नहीं। बहुत से ऐसे देश थे जो फ्रांस के पास थे और वहां की जनता परेशान थी अपने राजाओं से, हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड, इटली। और क्या करा फिर जो फ्रांस देश की सर, सर, सेना थी उन्होंने उन देशों के अंदर कब्जा कर लिया और वहां जाकर जो वहां की जनता थी क्या करा, वहां की जनता को प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया। तो फ्रांस की सेना घुसी और क्या करा, अब दूसरे देशों के अंदर भी क्या कर रही है बच्चों, फ्रांस की सेना ने या फिर फ्रांस के लोगों ने हॉलैंड के अंदर, इटली के अंदर वहां की जनता को बताया कि आप राष्ट्रवाद की तरफ तैयार हुई अपने देश को ज़्यादा सम्मान दीजिए, अपने देश के प्रति ज़्यादा जागरूक रहिए। तो ये तो हमारी आज की कहानी रही जिसके अंदर हम लोगों ने सीधे सरल तौर पर वन मिनट रिवीजन चल रहा है हमारा, हम लोगों ने राष्ट्रवाद के अर्थ को जाना। राष्ट्रवाद का अर्थ का मतलब क्या है, राष्ट्रवाद का सीधा सरल अर्थ है कि अपनत्व की भावना। अपनत्व का मतलब क्या है, अपनेपन की भावना। जब आप अपने देश से सम्मान करने लगे, जब आपको अपना देश स्वप्रिय लगने लगे कि देश पहले है बाकी सभी चीज़ें बाद में हैं, इसी को आप लोग क्या कहते हैं, इसी को आप लोग राष्ट्रवाद कहते हैं कि जी राजा वाजा आते रहेंगे, शासक वासक शासक आते रहेंगे, ठीक है, लेकिन देश पहले है, देश हमेशा से है, देश हमेशा रहेगा। यही राष्ट्रवाद की भावना है। राष्ट्रवाद की ये भावना यूरोप के अंदर कहाँ से पैदा हुई, राष्ट्रवाद का अर्थ जाना। उसके बाद फिर हम लोगों ने ये देखा कि यूरोप जो महाद्वीप है, यहाँ पर लोगों के अंदर क्या था बच्चों, उस समय में क्या है बच्चों, लगभग 300 साल पहले, 300 से 400 साल पहले समस्त यूरोप के अंदर राजतंत्र था। जनता जो थी वो कहीं ना कहीं अपने राजाओं को बहुत ज़्यादा सम्मान देती थी, मगर जो राजा थे वो जनता का सम्मान नहीं करते थे, जनता का क्या करते थे बच्चों, शोषण करते थे। और इसी कालखंड में एक घटना घटती है जिसे कहा जाता है सत्रह सौ नवासी की क्रांति। कहां पर घटित होती है आपको पता है, फ्रांस के अंदर घटित होती है। ये जो सत्रह सौ नवासी की क्रांति थी ये फ्रांस के अंदर परिवर्तन ला देती है। फ्रांस की जनता ने अपने राजा के खिलाफ जाकर काम किया, उनको लगने लगा, उनको समझ में आ गया कि भाई देश पहले है, उन्हें अपने देश की सुरक्षा का सवाल उठा कि देश अगर सुरक्षित हाथों में होगा तो उनका भविष्य सुरक्षित होगा। जनता इकट्ठी हुई, जनता ने विरोध किया, विरोध को अगर आप कहें दूसरे शब्दों में तो क्रांति करी, और इस क्रांति के बाद क्या करा बच्चों, परिवर्तन ला दिया, राजा को हटा दिया और राजा को क्या कर दिया, राजतंत्र को समाप्त कर कर देश के अंदर लोकतंत्र की स्थापना कर दी।
इससे जब फ्रांस ने इतना बड़ा काम कर दिया, जब फ्रांस के लोगों ने अपने देश के अंदर देश की प्रेम की भावना को रखते हुए राजा को हटाया, राजतंत्र को समाप्त किया, लोकतंत्र को स्थापित किया, तो फ्रांस के जो दूसरे क्या थे बच्चों, जो यूरोप के दूसरे भूभाग थे, यूरोप के वो क्षेत्र जहां पर जनता क्या थी बच्चों, परेशान थी। किन से परेशान थी? अपने राजाओं की नीतियों से। फिर फ्रांस के लोगों ने उन क्षेत्रों के आसपास के क्षेत्रों को, फ्रांस ने क्या करा, हॉलैंड, इटली, बेल्जियम, इन क्षेत्रों के अंदर, इन देशों के अंदर अपने लोगों को भेजा और वहां पर हॉलैंड, इटली, बेल्जियम के अंदर लोगों को राष्ट्रवाद की ओर जागृत किया, कहा कि देश से प्रेम करो, देश की ओर बढ़ो। तो ये हमने क्या देखा बच्चों, तरीका देखा। कोई भी देश अपने राष्ट्रवाद को कैसे बताता है, हम कैसे कह सकते हैं कि हम सभी एक हैं, हम सभी एक भारत देश के हैं, या फिर फ्रांस के लोग कैसे ये स्थापित कर पा रहे थे कि वो एक सभी देश के हैं। उन लोगों ने अपना क्या करा बच्चों, इसके कुछ सूचक होते हैं। जैसे कोई भी देश अपना क्या रखता है, एक राष्ट्रगान रखता है जिससे पता चलता है कि ये देश एक है। सभी अपना राष्ट्रगीत भी रखते हैं, है ना, राष्ट्रीय गीत रखते हैं, राष्ट्रीय ध्वज रखते हैं, और उसी के साथ क्या करते हैं बच्चों, एक राष्ट्रीय भाषा और राष्ट्रीय ध्वज। भाषा, एक भाषा, एक राष्ट्रीय ध्वज, ठीक है। तो देश का एक गान, राष्ट्रीय गान, देश का राष्ट्रीय गीत, देश का राष्ट्रीय ध्वज, देश की राष्ट्रीय भाषा सबको एक कर देती है। तो फ्रांस के अंदर क्या हुआ बच्चों, फ्रेंच को राष्ट्रभाषा बनाया गया, सब उस भाषा से जुड़े हुए थे, सबको लगने लगा हम एक हैं। फ्रांस के अंदर जो राजा का चिन्ह था उसको हटा दिया, लोग उससे जुड़ते नहीं थे। लोगों ने अपने ही आप एक राष्ट्रीय ध्वज को बनाया, लोगों के अलग अलग क्या थे बच्चों, वर्गों को वो दिखाता था, लोग उस राष्ट्रीय ध्वज से जुड़ गए। रा क्या करा गया बच्चों, राष्ट्रभाषा को कराया गया। तो इससे क्या हुआ, लोगों को अपनेपन की भावना दिखी। तो इसी से बहुत बड़ा परिवर्तन फ्रांस के अंदर दिखा, जिसने सत्रह सौ नवासी की क्रांति करी। और आज की क्लास हमारी इसी महत्वपूर्ण बिंदुओं के संदर्भ में थी। अब हो जाइए तैयार, आप और मैं क्विज की ओर जा रहे हैं। हम लोग आज की क्लास के संदर्भ में क्विज करेंगे। आपकी स्क्रीन पर आज की क्लास का पहला सवाल है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है। आपके सामने चार सवाल हैं, चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चूज कीजिए। अगले सवाल की ओर बढ़ रहे हैं। यहां लिखा है, नए राष्ट्रों के निर्माण की प्रक्रिया कब शुरू हुई, कि कब से नए नए राष्ट्रों का निर्माण होना शुरू हो गया। फ्रांस के अंदर क्या हुआ बच्चों, अब लोगों को लगने लगा कि नए तरीके से शासन करना होगा। वो कब से शुरू हुआ? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, आपको यह बताना होगा।
आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, कौन सी भाषा को राष्ट्र की आम भाषा के रूप में बढ़ावा दिया गया फ्रांस के अंदर? जर्मन, फ्रेंच, जर्मन फ्रेंच दोनों, इनमें से कोई नहीं। चलिए जी, अब क्या हुआ बच्चों, अभी अभी हम लोगों ने आप सभी के साथ अपने क्विज को किया, क्यों ना एक एक कर कर इनके आंसर्स को आप सभी के साथ डिस्कस करें। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? आपका ऑप्शन सी, राष्ट्रवाद को अपनी जड़ें फैलाने में लगभग 20 साल का समय लगा, नहीं, लगभग 100 साल का समय लगा कि पूरे यूरोप के अंदर लोगों को देश से प्रेम की भावना पैदा हुई। इसको फैलने में 100 साल से लंबा समय लगा और इसी के बाद फिर लोकतंत्र दिखने लगा यूरोप के दूसरे देशों में। शुरुआत सत्रह सौ नवासी से रही। पूछा गया कि नए राष्ट्रों के निर्माण के लिए, कि नए नए राष्ट्र बनने लगे, नई तरीके से शासन प्रक्रिया होने लगी, ये सत्रह सौ नवासी के बाद, फ्रांस की क्रांति के बाद ही यूरोप के अंदर देखा गया था। अगला सवाल आप सभी के सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है कि फ्रांस के प्रचलित कस्टम ड्यूटी को बढ़ावा दिया गया था। नहीं, ऐसा नहीं किया गया था। फ्रांस के लोगों को इकट्ठा करने के लिए, एक करने के लिए क्या था बच्चों, फ्रांस के अलग अलग शहरों से जब लोग व्यापारी जाते थे तो उनको पैसा देना होता था, टैक्स देना होता था। उस टैक्स को बढ़ाया थोड़ी गया था, उसको तो समाप्त ही कर दिया गया था कि देश ही एक है तो एक शहर से दूसरे शहर में जाने पर पैसा क्यों दिया जाए। इससे लोगों में अपनत्व की भावना आ गई थी, अपनेपन की भावना आ गई थी, सब इकट्ठे और एक सा महसूस करने लगे थे। अगला सवाल, कौन सी भाषा को क्या किया गया था, राष्ट्र की आम भाषा के रूप में बढ़ावा दिया गया? आपको पता है कि वो थी फ्रेंच भाषा, ठीक है। तो इस भाषा को फ्रांस में एक्सेप्ट किया गया और उसके बाद ही क्या हुआ, लोग राष्ट्रवाद की ओर और अग्रसर हुए। तो ये तो हमारी आज की क्लास की क्विज रहे। अब आप सभी बच्चे हो जाइए तैयार, हम आप सभी के सामने आज की क्लास के होमवर्क को रख रहे हैं। पहला सवाल है, राष्ट्रवाद को परिभाषित कीजिए, राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं? फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान के भाव को पैदा करने वाले फ्रांसीसी कदम क्या थे, कि फ्रांस के लोगों ने कैसे एक दूसरे को इकट्ठा किया, वो क्या-क्या चीजें, क्या-क्या प्रतीकों का प्रयोग किया जिससे सब एक हो गए। फ्रांस में जो गतिविधियाँ हुई, फ्रांस की क्रांति में या फिर फ्रांस देश में जो गतिविधियाँ हुई, उससे यूरोप के अन्य भागों पर क्या प्रभाव पड़ा, आपको ये बताना होगा। तो ये तो आपकी आज की क्लास के होमवर्क रहे जो आप सभी के सामने रहे। अब हम क्या करेंगे बच्चों, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर ये डिस्कस करेंगे कि अगली क्लास में आप और मैं क्या पढ़ेंगे। हम अपनी अगली क्लास में यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, इसके लेक्चर नंबर टू को करेंगे और इस लेक्चर नंबर टू के अंतर्गत हम लोग नेपोलियन, इस व्यक्ति के बारे में जानेंगे। कहीं ना कहीं आपने इसका नाम जरूर सुना होगा।
ये जानेंगे कि फ्रांस के अंदर इनकी कैसी क्या होती है बच्चों, उत्पत्ति होती है। फिर ये देखेंगे कि फ्रांस की जनता ने, अब तक आपने क्या देखा कि आपने अब तक ये देखा कि फ्रांस के अंदर राजतंत्र था और वहाँ पर क्या था बच्चों, जो राजा था लुई सिक्सटीन उसको हटा दिया गया था और जनता ने क्या करा था, लोकतंत्र को स्थापित किया था, यानी कि संविधान को बनाकर देश को चलाने की कोशिश करी थी। लेकिन ये जो संविधान बना ये वास्तव में अच्छा संविधान नहीं था और इस संविधान को परिवर्तित कर दिया एक व्यक्ति ने जिसका नाम था नेपोलियन, और उसने क्या करा, बहुत बड़े परिवर्तन फ्रांस में किए। क्या परिवर्तन किए, जनता की उनके साथ क्या प्रतिक्रिया रही और क्रांति से पहले की क्या स्थिति थी, हम लोग उसको भी गहराई से अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो आज की क्लास में आप लोगों ने बिल्कुल सीधे सरल शब्दों में राष्ट्रवाद क्या होता है इसको जाना, राष्ट्रवाद के क्या-क्या चिन्ह होते हैं, कैसे पता चल सकता है कि किसी देश के अंदर अपने अपनेपन की भावना है, उसका राष्ट्रगीत हो, उसका राष्ट्रगान हो, उस देश के लोगों की एक अपनी भाषा हो, देशों के बीच में क्या हो बच्चों, कस्टम ड्यूटी ना हो, इन इन प्रतीकों के द्वारा किसी भी देश के अंदर राष्ट्रवाद की उत्पत्ति देखी जा सकती है। राष्ट्रवाद की उत्पत्ति सबसे पहले फ्रांस में हुई और इसने फिर पूरे यूरोप के अंदर क्या करा बच्चों, अपना प्रभुत्व डाला और इसको फैलने में लगभग सौ सालों का लंबा समय लगा। ये हमारी आज की क्लास रही जो आप सभी के समक्ष प्रस्तुत की गई। मुझे पूरी उम्मीद और आशा है कि हमारी आज की क्लास आप सभी के लिए बहुत ही मनोरंजक रही होगी और ज्ञानवर्धक भी। अब मैं आप लोगों से लेना चाहूँगा विदा। आप लोगों से मुलाकात होगी अगली क्लास में। तब तक आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।